सो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? सो भाई साहब एसएफएम का हो गया है आपका पेपर, अब बारी है audit की, और audit के लिए हमें मिले 1.5 डेज एंड इन 1.5 डेज को हमें एकदम बढ़िया तरीके से यूटिलाइज करना है। सो अपने चेहरे पे ले आइए स्माइल और ले आइए positivity and get ready for the next 1.5 days. Make sure आप वीडियो पे अपनी अटेंडेंस जरूर लगा दीजिए, वीडियो को लाइक करके, सो that ये बाकी CA final स्टूडेंट्स तक भी पहुंच जाए। तो let's begin with the audit 1.5 days strategy. Yes, now is the time for audit, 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 audit. अब audit पार्टी करेंगे। Just hope for the best results. SFM में सब अच्छा होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आपने ना थोड़ा एसेज का मूड बनाना है, अब थोड़ा एथिक्स का मूड बनाना है। आप नहा धो लो, ठीक है, थोड़ा सा मतलब फ्रेश व्रेश हो जाओ, बिकॉज क्या होगा ना, एक बार नहा लोगे ना तो एकदम वो जो थकान होती है वो उतर जाएगी आपकी, ठीक है sir. Now you can take some fruits, take a nap. Sir nap क्या? हाँ, अगर आपके पास मौका है तो आप आधे पौने घंटे का नैप ले सकते हो and get ready to start by 7 PM। In this plan, जो भी मैंने प्लान बनाया इसमें मैंने काफी सारे ब्रेक्स वगैरह डाले, क्योंकि मुझे पता है भाई बार बार ऐसे बोल बोल के बोल बोल के तुम रिवाइज करते रहोगे, रिकॉल करते रहोगे तो थक जाओगे। तो बीच बीच में छोटे छोटे ब्रेक लेते रहना, इन सब कुछ एकदम बढ़िया तरीके से हो जाएगा। तो जो आज का दिन है दैट इज डे 1। आज आपने ज्यादा कुछ नहीं करना, मैंने एकदम लाइट टॉपिक्स रखे हैं, स्कोरिंग टॉपिक्स रखे हैं। सबसे पहले आता है professional ethics, peer review, quality review, SQC 1, SA 220। ये तीनों टॉपिक्स मिला के आपको लगभग 20 मार्क्स दे देंगे और उसके बाद आपने रात के 12 बजे तक सो जाना है, ठीक है। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। एक पॉइंट मैं और दे देता हूं, देखो बेस्ट तो है कि आप इन सब चीजों को सेल्फ करके चलो, but still if you want some initial push तो मैं आज मैराथन लूंगा किसकी, प्रोफेशनल एथिक्स की और पीयर रिव्यू, क्वालिटी रिव्यू की, ठीक है। साथ ही साथ SQC 1, SA 220 का क्वेश्चन बैंक भी अपन कर लेंगे। तो अगर आप चाहते हो तो आप वो मैराथन भी अटेंड करके चल सकते हो, but as I say it is best कि आप खुद एक बार सेल्फ रिवाइज करो, रिकॉल करो, उससे बढ़िया कुछ नहीं होता, ठीक है सर। रात को आप कितने बजे सो जाओगे? सात, रात को आप 12 बजे के करीब सो जाओगे। अगले दिन डे 2 आपने कितने बजे उठना है? 6 बजे उठना है एंड आप अपनी पढ़ाई लगभग स्टार्ट कर देना 6:30 बजे तक। अब उसके बाद वापस अपने फ्रूट्स खाओ, बढ़िया एकदम तरे तरो ताजा हो जाओ, drink water to get the energy to quick start your day. अब आपने क्या करना है, 6:30 बजे से 9 बजे तक, ठीक है, अब आपने करने एकदम लाइट लाइट चैप्टर्स और ये स्कोरिंग चैप्टर्स भी हैं, ठीक है। कंपनी audit हो गया, कारो 2020, स्केड्यूल 3, वो तो अब आप एकदम टिप्स पे हो गए, एफआर अभी वो भी देके आए हो, ठीक है सर। और ऐसे 700 की सीरीज, ये सारा मामला मिला के भी लगभग आपको 15 नंबर दे जाएगा। तो 20 नंबर, 15 नंबर, 35 नंबर तो आपके सुबह 9 बजे तक इकट्ठे हो गए, ठीक है सर। फिर आपने जाना है ब्रेकफास्ट पे 9 से 10 बजे के बीच में, इसमें आप नहा धो लो, ब्रेकफास्ट वगैरह कर लो एंड 10 बजे के बाद आपने दो छोटे टॉपिक्स करने हैं, क्या, सेबी एलओडीआर, audit ऑफ सीएफएस, ये भी आपको लगभग 10 नंबर दे जाएंगे, ठीक है। सेबी एलओडीआर का बेस्ट पार्ट ये, ये audit में भी है, लॉ में भी, तो अब जो पढ़ोगे ना वो वेस्ट तो नहीं जाएगा, कहीं ना कहीं आपको काम आ ही जाएगा, ठीक है। Audit of CFS I think पिछली बार नहीं आया था और इस बार audit ऑफ सीएफएस का एमटीपी में क्वेश्चन है, तो इट इज वेरी लाइकली कि आपके एग्जाम में आ सकता है, तो इसको अच्छे से करके जाना। छोटा सा चैप्टर है, 5 से 6 पेजेस का, but very very scoring for your exams. Now coming to the break, वापस एक ब्रेक आ जाएगा। देखो ब्रेक मैंने बहुत सारे डाले हैं आपके, ठीक है, मजा आ जाएगा आपको एकदम बढ़िया वाला। 11:30 से लेके पौने बारह, पंद्रह मिनट का ब्रेक, ठीक है। इस पंद्रह मिनट में बस आपने रिलैक्स करना है, कोई फोन चलाना नहीं, किसी दोस्त से बात नहीं करनी, तेरी पढ़ाई कहां पहुंची, कहीं भी पहुंची, कहीं भी कोई भी पहुंचा हो, तुमने अपने पहुंचने पे ध्यान रखना है, ठीक है। तुम्हारा 1.5 डेज तुम्हारे हाथ में होना चाहिए। तुम और तुम्हारी पढ़ाई अक्सर बस यही बातें करते हैं कि हम audit रिवाइज करेंगे और 60 प्लस स्कोर करेंगे। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। अब आपने क्या करना है, बारह से लेकर ढाई ढाई घंटा पढ़ाई करनी है। सर इस ढाई घंटे में क्या करना है, इंटरनल मैनेजमेंट ऑपरेशनल audit, ये वाला तीन टॉपिक्स आपने साथ साथ करने, रिलेटेड टॉपिक है, फटाफट हो जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसमें क्या करना ना, जितने भी फाइव फाइव पॉइंट्स वाले पॉइंट्स हैं, जिनमें भी अपन ने मेमोरी टेक्निक से चीजें याद करी हैं, उनको आपने रिकॉल करने पे बस फोकस करना है, बाकी चीजों को बस रीड करके चलना, फास्टर रिविजन होगी। क्या ये बात समझ आती है? हाँ। हो सकता है इस रिविजन में कई बार कुछ चीजें याद भी ना आए, तो घबराने की बात नहीं है, सभी को नहीं आ रही। तो अगर छोटा मोटी चीजें याद नहीं आती तो उनको फटाफट देखो, रिकॉल करो कैसे आपने इसको ध्यान रखना है, फिर आप आगे बढ़ना, हड़बड़ी मत करना, ठीक है। हड़बड़ी करके थोड़ी टेंशन वेंशन होती है, आराम आराम से हौले हौले चलते जाना, ट्रस्ट मी सारी चीजें आपसे हो जाएंगी। Got the point? Got it sir. फिर आपने जाना है एस ए सिक्स हंड्रेड की सीरीज के पास। एस ए सिक्स हंड्रेड की सीरीज में भी आपने अभी यहां पे क्या करना है सर, एस ए सिक्स हंड्रेड तो आप अच्छे से कर ही लो, एमटीपी में क्वेश्चन था। एस ए सिक्स ट्वेंटी कहीं ना कहीं आपका मई में आया था, तो आप अकॉर्डिंगली डिसीजन ले सकते हो। एस ए सिक्स हंड्रेड टेन इंटरनल के साथ ही आप निपटा लोगे, क्योंकि वो बुक में भी साथ साथ दे रखा है। फिर आ जाएगा सर आपका लंच टाइम ढाई से तीन, आधा घंटा आपको लंच टाइम दिया है। फिर तीन से पांच आपने क्या करना है, तीन topics, due diligence, investigation, forensic audit. Just as a senior बता रहा हूं, क्या इन्वेस्टिगेशन लास्ट टाइम आया था, ठीक है, तो कहीं ना कहीं दो इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या हो जाते हैं, ड्यू डिलीजेंस और फॉरेंसिक audit, तो इनको प्रायोरिटी पे करना। मेरी बात समझ रहे हो, एक होती है प्रायोरिटी, एक होता है इग्नोरेंस, तो इनको आप प्रायोरिटी पे करेंगे किसको, ड्यू डिलीजेंस और फॉरेंसिक audit को। उसके बाद प्रायोरिटी पे करना पीएसयू audit. फिर अगर आपको इस टाइम पीरियड में टाइम मिले तो फिर आप इन्वेस्टिगेशन पे जाएंगे। क्या ये बात समझ आ रही है? यस और नो? Yes sir. अब इसके साथ आपके दस नंबर और इकट्ठे हो गए। फिर आपने ब्रेक लेना है पांच से साढ़े पांच, ठीक है, एक और ब्रेक आ गया। अब इस ब्रेक के बाद आप क्या करोगे, भाई साहब बड़ा वाला चैप्टर, ठीक है, क्या नाम है इसका, बैंक audit. देखो मैं बताता हूं बैंक audit के ब्यूटीफुल पार्ट क्या है, ठीक है, very very beautiful, very very lovely sir. क्या पार्ट है बैंक audit का, वो ये है कि जो बैंक audit है ना वो आपको एमसीक्यूज में भी स्कोर करने में हेल्प कर सकता है। प्लस आपने ना बैंक audit को ना कभी भी रटने के नजरिए से नहीं देखना, कॉन्सेप्चुअल नजरिए से देखोगे। जैसे जैसे कॉन्सेप्चुअल नजरिए से रिकॉल करोगे ना, आपको कम से कम पांच में से दो तीन पॉइंट्स तो याद आएंगे, दो पॉइंट्स नहीं आएंगे। जो दो पॉइंट्स नहीं आएंगे वापस उनको रिवाइज करो, रिकॉल करो और आगे बढ़ो, रुकना नहीं है, ऐसे नहीं कि रुक गए वहां पे, नहीं, अगले टॉपिक पे बढ़ो, ठीक है। और मैं ट्रस्ट मी एग्जाम में सब याद आता है, ठीक है, don't worry about that. Now coming to NBFC audit, around thirty minutes का बहुत ही प्यारा चैप्टर है, कोई दिक्कत की बात नहीं, आराम से आप कर लोगे। सो, मोटा माटी आप ऐसा कह सकते हो दो घंटे आपको मिले हैं, ये दो के ढाई घंटे भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, बट ये दोनों चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इनको अच्छे से करके चलना। फिर सर बात आती है इंश्योरेंस audit, वो मैंने लास्ट डे रखा है। अब आपके पास सर कल की जो शाम है वो है एसेज के नाम। कल की शाम है एसेज के नाम। सबसे पहले आप करेंगे एसए 500 की सीरीज, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जो एसए 400 की सीरीज है वो भी काफी टाइम से पेंडिंग है, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और फिर आप करोगे 200 की सीरीज। 500 की सीरीज में अगर मैं बोलूं ऐसे 540 जो बहुत ज्यादा आपका टाइम लेता था पहले, ठीक है, कहीं ना कहीं मई 23 में 9 मार्क्स का है, तो accordingly you can take your decision yourself, ठीक है सर। दूसरी चीज ऐसे 530 का भी क्वेश्चन मई 23 में था, उसके लिए भी आप देख के चल सकते हो। Got it sir. इन एसेज जो मई 23 में है ना, एटलीस्ट ओवरव्यू ले लेना, कल को एमसीक्यू आ जाए तो you should be able to deal with it. Got it, got it sir. Then you can again take a 6 hour sleep. उसके बाद आपने क्या करना है, अच्छा एसेज में एक चीज और, हर चीज को याद नहीं करना, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, अब तक तो आपको पता ही होगा, हर चीज को याद नहीं करने बैठना। जो भी आपके 5 पॉइंटर 6 पॉइंटर अपने क्लास में मेमोरी टेक्निक से करें उनको बस आपने रिकॉल करते चलना है, बाकी पार्ट को रीड करोगे अपने आप स्मूथली बटरली आपका काम हो जाएगा। अब सर गुड मॉर्निंग का टाइम आ गया है, ओए ओए अब तो जोश का टाइम आ गया है। अब सर क्या करेंगे, सुबह सुबह 6:30 बजे अपनी पढ़ाई स्टार्ट करेंगे, ठीक है। एंड आपने ये मोटे मोटे टॉपिक्स करने, क्या, एक तो audit in an automated environment, one of the favourite topics of ICAI, आएगा ही आएगा, ठीक है सर। फिर उसके बाद आपने क्या करना है ना, एक ये चैप्टर 2 एंड 3 का एक कॉम्बो रहता है, इसको आप कर लेना। इसमें से दोनों में से कोई ना कोई एक चैप्टर में से 5 नंबर का क्वेश्चन मिलेगा। फिर ऐसे 300 की सीरीज जो टाइम बचा है उसमें आप करके चल सकते हो। Then at the end you can do insurance audit and tax audit. अभी तक इंस्टीट्यूट का क्या चल रहा है ना, जो चैप्टर जा रहा है उसमें से सवाल पूछ रहे हैं, तो ये दोनों चैप्टर जा रहे हैं टैक्स audit और इंश्योरेंस audit, तो मैंने इनको एंड में रखा है। इंश्योरेंस audit पूरा कॉन्सेप्चुअल चैप्टर, तो आपने सारे कॉन्सेप्ट को रिवाइज करना है, उन्हीं कॉन्सेप्ट को बस एग्जाम में उतार के आना है, ठीक है सर। रही बात टैक्स audit की, जिस फ्लो में हमने क्लास में क्लॉजेस को याद किया उतने ही क्लॉजेस आप करके जाओ, और अभी रिसेंटली एक दो क्लॉजेस नए एमटीपी आरटीपी में आए हैं तो वो भी आप देख के चल सकते हो। तभी मैंने इसको एंड में रखा है कि भाई साहब 124 नंबर का पेपर है, लास्ट के 5-10 नंबर आखिरी में ही छोड़ते हैं। So now you are ready, ready for the exams, reach the hall on time, perform well and yes wishing you the best. अब ये पॉइंट ये है, जो नेक्स्ट 1.5 डेज है एकदम आपने कूलली कामली पढ़ाई करनी है, एकदम जैसे कहते हैं ना एकदम बदमाश बच्चे की तरह, एक टॉपिक पकड़ा पढ़ा अगले टॉपिक पे, एक टॉपिक पकड़ा पढ़ा अगले टॉपिक पे। और मैं बताता हूं ना, देखो दर्द होगा, हल्का हल्का दर्द होगा, हल्का हल्का ऐसा लगेगा यार ये तो बड़ी जल्दी जल्दी हमको चीजें करनी पड़ रही है, बट ट्रस्ट मी इसी में मजा है, इसी में मजा है, इसी में मजा है। मुझे भी हुआ था, मेरे दोस्तों को भी हुआ था, but when you get that result ना, जब आपको दिखता है आप सीए बन गए, आप audit में नंबर ले आए 60 प्लस, तो वो देख के अंदर से अपने आप खुशी होती है। तो just make a commitment to yourself, just make a commitment in the comments कि in the next 1.5 days I will give my best and get an exemption in audit. So wishing you the best and yes, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे, लगे रहो।